अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कच्ची आम की खट्टी मीठी चटनी, यानी कि aamkilauji बनाने की रेसिपी। इसे आम का गलका भी कहते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होगी। अगर आप मेरे तरीके से aamkilauji बनाएंगे तो आपकी ये जो खट्टी मीठी चटनी है इतनी टेस्टी बनकर तैयार होगी कि आप सारे पुराने तरीके भूल जाएंगे। किसी भी खाने के साथ ये उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा देती है और एज अ साइड डिश भी आप इसे खा सकते हैं या फिर पराठों के साथ खाएं, बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत ही आसानी के साथ आप इसे घर पर बना सकते हैं। ये चटनी मज़ेदार होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी है और आप इसे डेढ़ से दो महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर साथ में स्टोर करने का तरीका भी बताएंगे। कच्चा आम आपको हीट स्ट्रोक से बचाता है, तो ये विटामिन सी का अच्छा सोर्स होने की वजह से आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करता है और वैसे भी आम में कैलोरीज कम होती हैं, इसकी वजह से ये आपके मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। तो चलिए देख लेते हैं खट्टी मीठी आम की चटनी की रेसिपी किस तरह से तैयार की जाती है। तो यहाँ पर इस चटनी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक किलो कच्चे आम ले लिए हैं। तो यहाँ पर मैंने कलमी आम यूज़ किए हैं, आप कोई सा भी खट्टा आम ले सकते हैं। तो सबसे पहले इनको प्रॉपरली वॉश कर लेंगे हम और उसके बाद इनको हम पील ऑफ करके इनकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पर इस तरह से मैंने इसके स्लाइसेस कट कर लिए हैं। तो बहुत ज़्यादा मोटे स्लाइस भी नहीं कट करेंगे और ना ही बहुत पतले। वैसे तो आप इसका शेप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं, किसी भी शेप में आप इसको कट कर सकते हैं, छोटा या बड़ा। तो यहाँ पर इसको मैं साइड पर रख दूँगी और एक मैं यहाँ पर मैंने कढ़ाई को चढ़ा दिया है गैस पर। और अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे ऑयल। तो यहाँ पर मैंने एक चौथाई कप तेल डाला है, यानी कि चार बड़े चम्मच। तो चार टेबल स्पून तेल डालने के बाद हम इसे गर्म होने देंगे। जब तेल अच्छे से पक जाएगा तो इसमें सबसे पहले हम डाल देंगे आधा चम्मच हींग और इसी के साथ हम डाल देंगे एक चम्मच मेथी दाना। जब मेथी दाना अच्छे से क्रैकल हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अजवाइन और साथ में दो चम्मच डालेंगे हम ज़ीरा। और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देंगे तीन से चार लाल मिर्चें तोड़कर जिनको मैंने रखा हुआ है। तो यहाँ पर लाल मिर्चें मैंने इसमें डाल दी हैं। और इसी के साथ हम यहाँ पर इसमें डाल देंगे एक चम्मच कलौंजी। इसे हाथों से अच्छे से रब करके डालेंगे ताकि इसमें जो डस्ट पार्टिकल्स हैं वो रिमूव हो जाएं। और साथ में हम डाल देंगे दो चम्मच सौंफ और इसी के साथ हम डाल देंगे एक चम्मच राई यानी कि मस्टर्ड सीड। और जब ये सारी चीज़ें अच्छे से क्रैकल हो जाएंगी तब हम इसमें डाल लेंगे आम। तो यहाँ पर सारे साबुत मसालों को हमने आधा मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकाया था और अब आम डालने के बाद हम इनको पाँच से छः मिनट के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमें रखना है लो टू मीडियम, क्योंकि अगर तेज़ आंच होगी तो यहाँ पर जो हमने मसाले डाले हैं ये काले भी हो सकते हैं। तो यहाँ पर इनको अच्छे से हमें इस तरह से ऊपर नीचे करके अच्छे से मिक्स करना है। स्टर करते हुए हम इसे मिक्स करेंगे। तो इस तरह से जो मसाले हैं वो भी इसमें आम पे अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो यहाँ पर पाँच से छः मिनट के लिए मैंने इसको अच्छे से फ्राई किया है।
विटामिन सी से भरपूर कच्ची आम की चटनी आयरन से भी भरपूर होती है, जो कि आपकी स्किन को हेल्दी रखने में बहुत हेल्पफुल होती है। तो यहाँ पर इसमें जो मौजूद आयरन होता है, ये आपकी खून की कमी को दूर करता है और साथ में आपकी स्किन में फेयरनेस भी आती है। तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर आम हमारे अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच काला नमक और साथ में एक चम्मच डाल देंगे सफ़ेद नमक। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे कश्मीर लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। तो आप यहाँ पर अगर आपके पास कश्मीर लाल मिर्च पाउडर नहीं है तो आप सादा लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ में रेड ऑरेंज फ़ूड कलर भी ऐड कर दीजिएगा। और साथ में हम डालेंगे दो चम्मच भुनी कुटी हुई धनिया। इससे इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो इस तरह से ये सब डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे सारे मसालों को। और इसके साथ हम डाल देंगे पानी ताकि ये अच्छे से गल जाए। और जब आम अच्छे से गल जाएगा उसके बाद ही हम इसमें गुड़ ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है डेढ़ ग्लास पानी। साढ़े तीन सौ एम एल के करीब मैंने यहाँ पर पानी डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे ढककर पकाएंगे। तो यहाँ पर गैस की फ्लेम को हमें लो रखना है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम ढक्कन ढक देंगे इसका। तो पंद्रह मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसको पकाएंगे। पंद्रह मिनट के बाद जब ये अच्छे से गल जाएगा तब हम इसमें बाकी की चीज़ें ऐड करेंगे। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट के बाद मैंने देखा था तो यहाँ पर आम हमारे अच्छे से कुक हो चुकी हैं। तो नाइन्टी परसेंट तक के लिए हमें आम को अच्छे से गला लेना है। तो आम को ऑलमोस्ट आप पूरा अच्छे से गला लीजिएगा। आम का गला हुआ होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि हम गुड़ डालेंगे उसके बाद ये बिल्कुल भी नहीं गल सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने इसको स्पून की हेल्प से किया है तो बिल्कुल मैश हो रहा है अच्छे से। तो यहाँ पर अब हम डाल देंगे गुड़। जितने हमने आम लिए हैं उसका आधा हम यहाँ पर गुड़ यूज़ करेंगे। तो एक किलो आम था, यहाँ पर हम आधा किलो इसमें गुड़ डालेंगे। तो गुड़ डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो सारा गुड़ मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। गुड़ डालने के बाद इसमें थोड़ा सा कंसिस्टेंसी इसकी पतली हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं इसको चम्मच से अच्छे से ऊपर नीचे करके चला लूँगी। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है, कच्चे आम के साथ आपको गुड़ नहीं डालना है। तो आप चाहें तो गुड़ की जगह पर शक्कर या फिर मिश्री भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने गुड़ डालने के बाद इसको नीचे ऊपर करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी किस तरह से पतली हो गई है गुड़ मेल्ट होने के बाद। जैसे जैसे गुड़ मेल्ट होता जाएगा ये पतली होती जाएगी। तो यहाँ पर हम इसको जब तक पकाएंगे जब तक कि इसकी डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी नहीं आ जाती है। थोड़ी सी हमें इसको गाढ़ा रखना होता है, बहुत ज़्यादा हम इसको पतला भी नहीं रखेंगे और बहुत ज़्यादा इसको सुखाएंगे भी नहीं। तो मीडियम कंसिस्टेंसी हमें इसकी रखना है। तो यहाँ पर इसको आठ से दस मिनट के लिए हाई फ्लेम पर मैंने इसको अच्छे से पका लिया है। आम जो है वो हमारा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। तो यहाँ पर अब हम डालेंगे इसमें एक चम्मच चाट मसाला पाउडर और इसी के साथ हम डालेंगे एक चम्मच garam masala पाउडर। ये दोनों मसाले इस चटनी के टेस्ट को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं।
तो आप यहाँ पर इसको स्टोर भी कर सकते हैं, पंद्रह से बीस दिन के लिए बहुत आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो एक एयर टाइट कंटेनर लीजिएगा और उसे अच्छे से पानी में बॉईल करने के बाद उसे सुखा लीजिएगा। उसमें इस चटनी को आप स्टोर करके रख सकते हैं पंद्रह से बीस दिन के लिए फ्रीज़ में। और अगर आपको रूम टेम्परेचर पे रखना है तो आप चार से पाँच दिन के लिए आप इसे आराम से रख कर खा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी चटनी ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी इसकी जो कंसिस्टेंसी है, बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी जितनी हमें चाहिए थी। तो अब इसको और भी टेस्टी बनाने के लिए हम यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा कटोरी डाला है इसमें नारियल का बुरादा। ये इसमें टेस्ट चटनी का बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। तो यहाँ पर कटे हुए और छिले हुए बादाम थे जिसे मैंने बारीक कट कर लिया था, उसे भी मैंने ऐड कर दिया है। और साथ में कुछ रोस्टेड काजू हैं जिसे हम यहाँ पर ऐड कर देंगे। इन सब ड्राई फ्रूट्स को डालने से इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और बिल्कुल ये शाही चटनी बनकर तैयार हो जाएगी आपकी। और इतना ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा होगा कि आपने आज से पहले इतनी टेस्टी launji कभी नहीं खाई होगी। तो यहाँ पर इसको अच्छे से चलाकर हम मिक्स कर देंगे। तो बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग जो हमारी चटनी है दिखाई दे रही है, इससे भी ज़्यादा ये डिलीशियस सी बनकर तैयार हुई है। आप इसे एक बार ज़रूर से ट्राई करें। गर्मियों का मौसम है, आजकल कच्चे आम बहुत ज़्यादा अवेलेबल हैं, तो आप भी इसे ज़रूर से बनाकर ट्राई करें। तो यहाँ पर सफ़ेद सिरका यानी कि वाइट विनेगर हमने डाल दिया है। ये इसमें प्रिजर्वेटिव का काम करेगा और जो चटनी की शेल्फ लाइफ है उसको भी बढ़ा देगा। इससे क्या होगा, आप बहुत ज़्यादा टाइम के लिए चटनी को स्टोर करके रख सकते हैं। तो अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, वरना इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो बहुत ही मज़ेदार सी हमारी जो कच्ची आम की launji है बनकर रेडी हो गई है। तो आप इसे पूड़ी और पराठे के साथ या रोटी के साथ भी इसे खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा ही टेस्टी लगती है। तो सारे पुराने तरीके आप भूल जाएंगे अगर इस तरीके से आपने launji बनाकर एक बार खा ली। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिए और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे वन टाइम सब्सक्राइब ज़रूर से करिए और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इसे शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।